और कैसे हो बच्चों आप लोग, है ना? उम्मीद करती हूँ आप लोग घर पे मन लगाकर पढ़ाई कर रहे होगे। और जिन बच्चों ने अभी पढ़ना स्टार्ट नहीं किया है बेटा, तो थोड़ा सीरियस हो जाओ अपने पढ़ाई के लिए और पढ़ना स्टार्ट कर दो। जैसा कि हम क्लास इलेवेंथ का चैप्टर वन कर रहे हैं, The Living World, है ना? इसके पार्ट वन टू थ्री जिन्होंने नहीं देखा है तो मैं उनके लिए बता दूं कि उनका जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप वहां से जा कर के चेक कर सकते हो। तो बेटा आज की जो हमारी क्लास होगी वो classification और taxonomy पे होने वाली है, ठीक है? ध्यान से सुनना, थोड़ा सा टॉपिक इंटरेस्टिंग है और अच्छा भी लगेगा, क्योंकि अभी तक जो पढ़ते आए हैं ना, पहले से भी पढ़ा हुआ है, आज कुछ हम नया सीखेंगे, है ना? तो बेटा आप लोग ध्यान से देखो, सुनो और समझो। जिनको ऐसा लग रहा है कि ये जो मैं पढ़ा रही हूँ अगर आपके लिए कुछ थोड़ा भी यूज़फुल है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, थोड़ा मोटिवेशन आता है पढ़ाने का। और जो नहीं भी ध्यान दे रहे हो तो बेटा प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करो, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन जो है ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के पास पहुंच पाए। तो आओ हम स्टार्ट करते हैं अपने आज के क्लास से। तो थोड़ा सा रिकैप कर लूँ मैं पिछले क्लास का। तो बेटा हमने लास्ट जो क्लास छोड़ी थी, हमने देखा था diversity of organism according to your IUCN। IUCN क्या है? International Union of Conservation of Nature and Natural Resource. उनके अकॉर्डिंग जो टोटल आपका नोन ऑर्गेनिज्म है अर्थ पे वो अराउंड कितना है? 1.7 मिलियन, that to आपका 17 से 18 लाख के अराउंड है। जिसमें अगर हम प्लांट और एनिमल्स की अलग-अलग बात करें तो प्लांट का आपका कितना है? 0.5 मिलियन, that is 5 lakh. और आपका एनिमल्स का कितना है बेटा? Around 1.2 million, that is 12 lakh. अब ये सोचो कि इतने सारे ऑर्गेनिज्म को अलग-अलग पढ़ना हमारे लिए कितनी मुश्किल की बात है, है ना? अलग-अलग तो हम सबको पढ़ नहीं सकते ना, इतने सारे ऑर्गेनिज्म को, इतने सारे डाइवर्स ऑर्गेनिज्म को। तो उसके लिए हमने तरीका क्या निकाला कि चलो इन ऑर्गेनिजम्स को हम क्लासिफाई कर देते हैं, इनकी classification कर देते हैं, है ना? तो यही हमारा टॉपिक है बेटा। तो अगर आपसे कोई पूछे कि what is classification, तो classification का मतलब होता है जहां पे हम ऑर्गेनिजम्स को ग्रुप करते हैं, किस बिहाफ पे? तो जो ऑब्जर्वेबल कैरेक्टर्स हैं, जो हम अपनी आंखों से कैरेक्टर्स देख पा रहे हैं, उसके हिसाब से, उसके बेसिस पे हम ऑर्गेनिजम्स को क्या कर रहे हैं, ग्रुप कर रहे हैं। तो what is classification? Grouping of organism on the basis of easy observable character. ठीक है बेटा, ये हमारा classification का डेफिनेशन है। अब बात ये आती है कि ग्रुपिंग तो समझ गए, पर करना कैसे है, है ना। अगर हम ऑर्गेनिजम्स के ग्रुपिंग की ही बात कर रहे हैं तो इस ग्रुपिंग को हम कैसे करते हैं, तो इसके लिए हम हेल्प लेते हैं किसकी, तो taxonomy, है ना। Classification हम किसकी हेल्प से कर रहे हैं बेटा, तो with the help of taxonomy. तो taxonomy क्या है, it is the study of set of, है ना, प्रिंसिपल्स एंड मेथड्स, रूल्स या प्रोसीजर, है ना, टू क्लासिफाई ऑर्गेनिज्म। ठीक है, या यूँ बोल लो आप, थोड़ा और अच्छे तरीके से आप डिफाइन कर सकते हो, जैसा बुक में आप वैसा भी बोल सकते हो। तो व्हाट इज taxonomy अगर आपसे कोई पूछ ले, taxonomy is the study of principle and procedures for classification या rules and methods of classification. Clear है? तो taxonomy को हम डिफाइन कर लेते हैं, the study of principle, principle यहां बोले तो बेटा रूल्स, है ना, एंड प्रोसीडियर, प्रोसीडियर बोले तो मेथड टू क्लासिफाई ऑर्गेनिज्म, है ना। तो what is taxonomy? Once again the study of principle and procedure to classify organism. ठीक है, एक्चुअली ये जो taxonomy है ये आपके ग्रीक वर्ड से लिया गया है, है ना। कौन सा ग्रीक वर्ड है बेटा आपका? टैक्सिस प्लस नोमोज, है ना। टैक्सिस का मतलब क्या होता है बेटा? अरेंजमेंट। ध्यान से देखो यहाँ पे आप लोग, अरेंजमेंट। और नोमोज का मतलब क्या होता है बेटा? लॉज। ठीक है, taxonomy is your Greek word, है ना, टैक्सिस और नोमोज से लिया गया है। इसका मतलब हो गया the study of principle and procedure to classify organism. अब फादर ऑफ taxonomy इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा जान लो आप लोग। फादर ऑफ taxonomy हम किसको कहते हैं या किनको कहते हैं बेटा? तो कार्लस लीनियस को।
कैरोलस लीनियस को कहते हैं। बात समझ में आ गई। अब देखो बेटा, ये जो taxonomy है ये भी डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, है ना। तो हमें तीन या थ्री टाइप्स के पढ़ने हैं। तो now let's move to the next topic, that is your types of taxonomy, है ना। सबसे पहला आता है बेटा आपका क्लासिकल taxonomy. तो क्लासिकल taxonomy क्या है बेटा? यहाँ पे हम ऑर्गेनिजम्स को क्लासिफाई किए हैं on the basis of external features. External features बोले तो मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स। मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स और सिंपल वे में मैं बोलूँ तो जो आपकी आंखों से फीचर्स आपको नजर आ रहे हैं। बात समझ में आई? तो क्लासिकल taxonomy क्या होता है बेटा? Classification of organism on the basis और बिहाफ ऑफ एक्सटर्नल फीचर, ठीक है। दूसरा हमारे पास क्या है बेटा? Modern taxonomy. मॉडर्न taxonomy क्या है बेटा? Just like your classifier, uh, classical taxonomy, यहाँ पे classification ऑफ ऑर्गेनिज्म हमने एक्सटर्नल फीचर्स के साथ साथ इंटरनल फीचर्स को भी इंक्लूड किया है। अब इंटरनल फीचर्स में क्या आ गए? जैसे एनाटॉमी हो गया बेटा, जहाँ पे हम सेल्स टिश्यूज की स्टडी करते हैं, ठीक है, एम्ब्रायोलॉजिकल स्टडी करते हैं, जो इकोलॉजिकल अडेप्टेशन होता है उसको इंक्लूड करते हैं। बात समझ में आई? तो what is modern taxonomy? Classification of organisms on the basis of external as well as internal feature. External plus internal feature, मतलब यहाँ पे हम मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स को तो इंक्लूड कर ही रहे हैं, साथ साथ हम एनाटॉमिकल फीचर्स को भी इंक्लूड कर रहे हैं। एनाटॉमी में क्या, जैसे सेल टिश्यूज की स्टडी, यहाँ पे एम्ब्रियोलॉजी को भी हम स्टडी कर रहे हैं बेटा, है ना, और साथ ही साथ इकोलॉजिकल एडेप्टेशंस को भी क्या कर रहे हैं, इंक्लूड कर रहे हैं। अब एक थर्ड टाइप ऑफ taxonomy होता है बेटा, जिसको हम क्या बोलते हैं, सिस्टमैटिक्स कहते हैं।
ठीक है, सिस्टमैटिक्स का मतलब है यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, taxonomy के साथ साथ फाइलोजेनेटिक जो रिलेशन है बिटवीन ऑर्गेनिजम्स उसको स्टैब्लिश कर रहे हैं। फाइलोजेनेटिक रिलेशन का मतलब होता है बेटा इवोल्यूशनरी रिलेशन हम क्या कर रहे हैं, ऑर्गेनिजम्स के बीच में स्टैब्लिश कर रहे हैं। तो सिस्टमैटिक्स में क्या आ गया, taxonomy प्लस हम क्या कर रहे हैं बेटा, phylogenetic relation between organism. Phylogenetic का मतलब होता है बेटा आपका इवोल्यूशनरी, है ना, कौन सा ऑर्गेनिज्म कहाँ से इवॉल्व हुआ है, इस तरह के रिलेशंस हम यहाँ पे स्टैब्लिश कर रहे हैं। तो ये जो वर्ड है आपका सिस्टमैटिक्स बेटा, ये कहाँ से लिया गया, लैटिन वर्ड। एक्चुअली ये आपका लैटिन वर्ड है और इसका यूज पहले किसने किया था, तो लीनियस ने ही किया था। तो लीनियस की जो बुक है सिस्टमा नेचुरे, है ना, उसमें से हमने बेटा सिस्टमैटिक्स को लिया है। ठीक है, तो ये लिख लो सिस्टमा नेचुरे, है ना, जो कि क्या थी बेटा, लीनियस की बुक थी, उससे हमने लिया है। तो अभी तक हमने क्या देखा बेटा, classification, grouping of organisms on the basis of observable characters. अब ये हम कैसे करते हैं, तो taxonomy की हेल्प से। taxonomy क्या है आपका, it is the study of principles and procedures of classification. ठीक है, इसके फादर कौन थे, तो कार्लस लीनियस थे बेटा। ग्रीक वर्ड है आपका taxonomy, टैक्सिस प्लस नोमोज से लिया गया है। टैक्सिस का मतलब होता है अरेंजमेंट, नोमोज का मतलब क्या होता है आपका, लॉ। उसके बाद हम आए किस पे, type of taxonomy. Three different types of taxonomy होते हैं, कौन कौन से, क्लासिफिक, क्लासिकल taxonomy, दूसरा है आपका कौन सा बेटा, मॉडर्न taxonomy, और तीसरा है आपका सिस्टमैटिक्स। जो सबसे ज्यादा है ना वाइडली यूज्ड है वो ये वाला taxonomy है बेटा, systematics. This one is important. ठीक है, अब इसके बाद हम बढ़ते हैं दूसरे टॉपिक पे, that is your the different components of taxonomy, है ना। जब भी हम कंपोनेंट्स ऑफ taxonomy की बात करते हैं बेटा, तो यहाँ पे चार चीजें आपकी इंक्लूड होती है। सबसे पहला क्या है बेटा, कैरेक्टराइजेशन। ठीक है, दूसरा है बेटा आपका आइडेंटिफिकेशन, तीसरा है आपका classification और फोर्थ है आपका नोमनक्लेचर। ठीक है, कैरेक्टराइजेशन का मतलब है जब आप किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म को सबसे पहले देखते हो तो आप उसके कैरेक्टर्स, फीचर्स पे ध्यान देते हो ना। फीचर्स जानने के बाद आप उसको आइडेंटिफाई करते हो, ठीक है, कि ये आपका लिविंग है या नॉन लिविंग है। ठीक है, उसके बाद अगर आपको पता चल जाता है ये लिविंग है या नॉन लिविंग है तो फिर आप उसको क्लासीफाई करते हो ऑन बिहाफ ऑफ कि ये प्लांट है या एनिमल है। ठीक है, बात आ गई, ये तीन चीज़ें तो हमें अच्छे से आती हैं, क्लियर है। बात है अब किसकी, तो नोमनक्लेचर की। हमारे सबके दिमाग में आ रहा होगा कि व्हाट इज नोमनक्लेचर। तो जो अब हमारा टॉपिक स्टार्ट होगा बेटा, वो कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, नोमनक्लेचर। सबसे पहले अगर मैं नोमनक्लेचर की बात करूं तो नोमनक्लेचर का मतलब क्या होता है, नेमिंग एन ऑर्गेनिज्म। जैसे हम लोग, अ, के यहाँ क्या होता है, जब छोटे बच्चे होते हैं बेटा तो हम उसका कोई नाम रखते हैं ना, ऐसा नाम कि उस नाम से उसको सभी पुकारे, सभी जाने। जैसे मुझे लोग किस नाम से जानते हैं, रश्मि, है ना। तो वैसे ही नोमनक्लेचर का मतलब क्या होता है बेटा, नेमिंग एन ऑर्गेनिज्म। मतलब ऑर्गेनिज्म का ऐसा नाम रखो कि उसको वर्ल्ड वाइड क्या किया जाए बेटा, एक्सेप्टेड हो। अब मान लो, जैसे मैं एग्जाम्पल लेके समझाती हूँ, जैसे कोई एक वेजिटेबल है पंपकिन, है ना, कहीं पे हम उसको क्या बोलते हैं, लौकी कहते हैं, कहीं पे हम उसको घिया कहते हैं, कहीं पे हम उसको कद्दू भी कह के पुकारते हैं बेटा। तो देखो चीज़ एक ही है पर उसका नाम क्या है, अलग-अलग है। अब मान लो कि कोई इंडिया में आपका कोई चीज़ है, जैसे अब मान लो, अ, कि प्याज है, ठीक है, हमने इंडिया में उसको प्याज बोला। अब यही किसी फॉरेन कंट्री में चले जाओ, जापान चले जाओ, अमेरिका चले जाओ, तो आप उसको अगर प्याज बोलोगे तो वहाँ के लोग समझ पाएंगे नहीं ना। मान लो जैसे हम इंडिया में क्या बोलते हैं, तुलसी कह के पुकारते हैं, ठीक है, तुलसी का पौधा को तुलसी बोलते हैं। अब यही आप अमेरिका चले जाओ और बोलो कि भैया मुझे तुलसी के पत्ते चाहिए, मुझे तुलसी का पौधा चाहिए, तो क्या वो समझ पाएंगे? नहीं ना। तो हम क्या बोलते हैं, बेसिल चाहिए हमें। तुलसी को वर्ल्ड वाइड जो उसका साइंटिफिक नेम रखा गया था बेसिल कह के बोलते हैं कि नहीं बेटा। तो नोमनक्लेचर में यही चीज है, naming an organism which is accepted world wide, है ना। मतलब कोई ऐसा नाम रखो ऑर्गेनिज्म का, ठीक है, जो वर्ल्ड वाइड क्या हो, एक्सेप्टेड हो, जो हम उसको इंडिया में भी बोले तो जान जाएं, हम अमेरिका में भी उसकी बात करें तो समझ जाएं, हम अफ्रीका चले जाएं, ऑस्ट्रेलिया चले जाएं, न्यूजीलैंड चले जाएं, वर्ल्ड के किसी भी कोने में चले जाएं तो हम उसको ईजिली क्या करें बेटा, उसके नाम से पहचान सके। बात समझ में आया? तो what is nomenclature, naming an organism, है ना, which is accepted world wide. ठीक है, अब बात ये आती है कि हम नोमेनक्लेचर का तो मतलब समझ गए, बट हम कौन सा तरीका यूज करते हैं किसी भी ऑर्गेनिज्म को नेम करने के लिए या उनको नाम देने के लिए, तो हम यूज करते हैं बेटा बाइनोमियल, है ना, नोमेनक्लेचर। बाइनोमियल नोमेनक्लेचर भी को भी किसने दिया था बेटा, तो कार्लस लीनियस ने दिया था। ठीक है, तो ये भी किसने दिया था आपका, लीनियस ने दिया था। ठीक है, बायोलॉजिकल जो नोमेनक्लेचर है बाइनोमियल से समझ में आ रहा है, दो मतलब दो नाम देना। किसी भी साइंटिफिक नेम जब हम रखने जाते हैं ना बेटा, तो वहाँ पे टू नेम्स इंक्लूडेड होते हैं। एक उसका जेनस का नेम होता है किसी भी स्पीसीज के लिए, एक उसका जेनस का नेम होता है और दूसरा उसका स्पेसिफिक एपिथेट मिलता है। जब उन दोनों को हम साथ में जोड़ते हैं बेटा, तो हम क्या बोलते हैं कि ये पर्टिकुलर स्पीसीज का क्या है, साइंटिफिक नेम है बेटा। ठीक है, तो बाइनोमियल नेम नोमेनक्लेचर में हम क्या करते हैं बेटा, नेम में हम जीनस को ऐड करते हैं, प्लस हम किसको ऐड करते हैं, स्पेसिफिक एपिथेट। ठीक है, अब ये जो नोमेनक्लेचर के कुछ रूल्स होते हैं, ठीक है, हम इनके रूल्स के बारे में थोड़ा देख लेते हैं कि कैसे आपका नेमिंग किया जाता है। तो जब भी हम रूल्स की बात करते हैं, सबसे पहला बात हमेशा याद आप रखना बेटा कि जो भी हम नाम रख रहे हैं वो लैटिन में होना चाहिए। Name must be taken from Latin. ठीक है, अब आप बोलोगे मैम लैटिन वर्ड से ही रखना, आप मान लीजिए कोई ऐसा वर्ड रहे जो कि लैटिन में नहीं है तो हम कैसे रखेंगे बेटा? तो आ, उसके लिए आपका एक तरीका होता है कि मान लीजिए वो वर्ड आपका लैटिन में नहीं है तो हम क्या करते हैं बेटा, उसको लैटिनाइज्ड कर देते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल इंडिया में एक सीड मिलता है, बीज मिलता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, पुत्रंजीव। सुना होगा, जनरली वो मेडिसिन्स फर्टिलिटी वगैरह के लिए यूज़ की जाती है। ठीक है, तो पुत्रंजीव, अब पुत्रंजीव से रिलेटेड तो कोई लैटिन में वर्ड है नहीं, तो उसको क्या किया गया, लैटिनाइज्ड कर दिया गया, आ पीछे ऐड कर दिया गया। तो पुत्रंजीव है तो उसको लैटिनाइज्ड करके क्या कर दिया गया, पुत्रंजीवा। बात समझ में आई, पुत्रंजीवा। और लास्ट में जो साइंटिस्ट ने उसका नाम रखा बेटा, उसने अपना ऐड कर दिया रॉक्सबर्गाई। ठीक है, इफ अगर कोई भी दूसरी चीज यहाँ पे हम क्या ध्यान देते हैं, अगर वर्ड आपका लैटिन में नहीं है तो वर्ड को हम क्या करते हैं बेटा, word is word is Latinized. For example आपका है ना पुत्रन जीवा, है ना, रॉक्सबर्गाई। चूंकि बेटा ये हैंड रिटन है इसलिए मैंने इसको अंडरलाइन कर दिया, है ना। तो तीसरा रूल आपका यहीं से निकल के आ रहा है, if the scientific name is hand written it should be underlined. ठीक है, बात समझ में आई। अब तीसरे रूल पे हम आते हैं। थर्ड रूल क्या है हमारा कि मान लो कि अगर आपका हैंड रिटन नहीं है, हमने उसको क्या किया बेटा, प्रिंट किया, तो प्रिंट हम कैसे करते हैं, इन इटैलिक्स, है ना। The name if printed then it must be printed in italics. ठीक है, क्लियर है। रूल में अभी हमने चार रूल देखा। पहला रूल क्या था कि वर्ड आपका लैटिन से लेना है, अगर लैटिन में अवेलेबल नहीं है तो वर्ड को हम क्या कर देते हैं बेटा, लैटिनाइज कर देते हैं, ओरिजिन चाहे उसकी कुछ भी रहे। ठीक, तीसरा हमने रूल क्या देखा, अगर हमने हाथ से साइंटिफिक नेम लिखा है तो हम उसको अलग-अलग अंडरलाइन करेंगे। फोर्थ रूल हमने क्या देखा, अगर साइंटिफिक नेम को हमने क्या किया है, प्रिंट किया है, तो हम उसको इटैलिक्स में प्रिंट करेंगे। फिफ्थ रूल क्या है बेटा, जब भी हम कोई साइंटिफिक नेम रखते हैं तो जो जेनस होता है उसका नेम हमेशा हम कैपिटल लेटर से स्टार्ट करते हैं, और जो स्पेसिफिक एपी, सॉरी, जो स्पेसिफिक आपका एपिथेट होता है वो हमेशा आपका स्मॉल लेटर से लिखा जाता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं मैंगो का ले लेती हूँ। मैंगो का साइंटिफिक नेम क्या है बेटा, मैंजीफेरा इंडिका। आप ये देखो, जो मैंजीफेरा मैंने लिखा, जेनस का नेम कैपिटल लेटर से स्टार्ट किया और स्पीसीज का नेम मैंने स्मॉल लेटर से स्टार्ट किया। एक एक्स्ट्रा भी हम इसमें नाम ऐड करते हैं बेटा, जिस साइंटिस्ट ने इनका नाम रखा है उसका भी हम नेम इंक्लूड करते हैं। आप कर भी सकते हो और नहीं भी कर सकते हो। और कुछ हम एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे ह्यूमन का है ना, ह्यूमन का क्या है बेटा, होमो सेपियंस। देखो यहाँ पे भी आप होमो सेपियंस में देखो, एच को मैंने कैपिटल में लिखा है बेटा, और स्पेसिफिक जो आपका एपिथेट स्टार्ट हुआ है वो स्मॉल लेटर में है। और भी कई सारे एग्जाम्पल्स हैं, जैसे रोज़ के लिए हम रोज़ा इंडिका यूज़ करते हैं, जैसे हमारे इंडिया में मिलने वाला कोबरा है ना आपका, उसका साइंटिफिक नेम क्या है, नाजा नाजा है। तो इस तरीके से हम नेम्स रखते हैं। बात क्लियर है। इसके बाद आप आओ कि मैम आपने ये तो बोला कि ये हमारा स्पेसिफिक एपिथेट है और ये हमारा जेनस है, तो स्पीसीज कैसे पता चलता है, ये तो रूल्स में आपने बताया नहीं। अब यहाँ पे मैं कुछ सेट ऑफ आपको एग्जाम्पल्स दूंगी।
आप सोचना, कई लोग ना इसको जो सेकंड नेम होता है ना उसको स्पीशीज के नेम से हम पढ़ते हैं, पर वो गलत है बेटा, ठीक है। अब मैं कुछ एग्जाम्पल्स के थ्रू आपको समझाना चाहूंगी। जैसे यहाँ पे मैंने लिख दिया बेटा इंडिका, अगेन मैं लिख रही हूँ क्या, इंडिका, अगेन मैं लिख रही हूँ इंडिका। तो क्या इन इंडिका से आपको पता चल रहा है कि ये कौन से स्पीशीज के बारे में लिखा हुआ है? नहीं ना। तो इसको हम क्या बोलते हैं, स्पेसिफिक एपिथेट कहते हैं बेटा। और मान लो इसके आगे हमने क्या ऐड कर दिया, मैंजीफेरा, तो आपको पता चल गया ना ये किसके लिए है, मैंगो के लिए, है ना। अब मैंने यहाँ पे एपिस लिख दिया, तो अब आपको पता चल गया एपिस इंडिका किसका होता है, हनी बी, है ना। वैसे ही इस इंडिका के आगे मैंने ऐड कर दिया बेटा आजादी रक्ता, आजादी रक्ता, एक सेकेंड, आजादी रक्ता इंडिका किसका साइंटिफिक नेम है बेटा, नीम का, है ना। तो कहने का मतलब है ये क्या है बेटा, आपका जेनस है, मतलब जेनस का नेम है, और ये क्या होता है, स्पेसिफिक एपिथेट, और ये दोनों मिल करके आपका स्पीशीज के बारे में बताता है बेटा। बात समझ में आई? जनरली हम जो स्कूल में पढ़ते हैं या कहीं और पढ़ते हैं, हम इसको स्पीशीज का नेम पढ़ते हैं बेटा, ये गलत है। मान लो मैंने यहाँ पे तीन स्पीशीज आपके सामने लिख दिया था, तो उससे पता चल रहा था आपको क्या है? नहीं ना। तो बेटा इसको स्पेसिफिक एपिथेट कहा जाता है, ये जेनस का नेम है। जब ये दोनों मिलते हैं तो ही हमें स्पीशीज के बारे में पता चलता है, ठीक है। अब इसके बाद फर्दर फिर हम classification में आगे बढ़ेंगे, जहां पे हम पढ़ेंगे बेटा किसके बारे में, टैक्सोनॉमिकल हायरार्कीज के बारे में। तो उसको मैं नेक्स्ट क्लास में आपको करवाऊंगी। अगर अभी यहाँ तक आपको समझ में आया है तो बेटा please do subscribe the channel, और अगर किसी को कोई डाउट है तो वो प्लीज़ मुझसे पूछ लो, है ना। So thank you so very much.